नमस्कार मोप्रिया आज है 19 माई खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर कोविन पोटल अगले हपते से होगा विभिन छेत्रिय भाशाओं में बिहार सरकार अबलेगी ग्रामिन स्वास्ते कारकरताओं की सेवा तौक्ते तुफान का बिहार में दिखा आसा है कीबियासी दसवी का रिजल जून में नहीं होगा जारी गेहु अधिप्राप्ती की मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने की समीक्षा गलत तरीके से बने नियोजी सिक्षकों की जा सकती है नौकरी अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की और विस्तार से बिहार में कोरोना की मिले 6000 से जियादा मामले इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलो की बात करे तो अररिया में 28, अरवल में 87, और अंगबाद में 28, बांका में 28, बेगुसराय में 27, भागलपूर में 111, भुजपूर में 31, बकसर में 29, नर्भंगा में 108, इस्ट चंपारन में 26, गोपाल गंज में 424, जमुई में 60, जोहनबाद में 27, कैमूर में 51, कठिहार में 137, खगडिया में 69, किश्रंगन में 293, लखी सराय में 87, मध्यपुरा में 145, मध्वणी में 91, मुंगेर में 135, मुजफरपूर में 211, नालंदा में 232, नवादा में 68, पटना में 924, पूर्णिया में 360, रोतास में 50, सहरसा में 108 समस्तिपुर में 27, हसारन में 149, शेखपुरा में 38, शेवर में 31, सीता मधी में 95, सिवान में 153, पंसु पॉल में 265, वैश्राली में 181, वैश्ट चंपारन में 206 मामलों की पुष्टी हुए, इसके साथ ही 46 से मामले सामने आए हैं, जो दूसरे राज़ों के हैं, लेकिन के सांपल बिहार के अलग-अलग जिलों में कलेक्ट किये गये हैं, वहीं बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिला करके 11,174 मरीज ठीक होकर घर वापस लोटे हैं, जिसके बार ठीक होने वाले मरीजों की संख्या 5,95,370 पर पहुँच गई है कोविन पोटल अगले हफ्ते से होगा विभिने छेत्रिय भाषाओं में, कोविड-19 के वरतमान माहौल के बीच केंद्रियबंत्राले ने अपना बयान जारी करते वे, कोविन पोटल को लेकर कई महतवपून जानकारी दी है, जिसके तहत केंद्रियबंत्राले की तरफ से ज आधिकारिक बियान में कहा गया है कि COVID-19 स्वरूपों के निगरानी के लिए 17 और प्रयोक्षालाओं को जोड़ा जाएगा जिसके तहां लोगों की सुवधा के लिए COVID-19 पोर्ट लगले सप्ता तक हिंदी और 14 छेत्रिय भाशाओं में उपलब्ध रहेगा आपकी जानकारी के आपको बता दे के द्रिय स्वास्त मंत्री रॉक्टर हर्श्वर्धन के अधिक्षता में कुछ दुनों पहले बैठक आयोजन करवाई गया था और जिस तर ये मंत्री मंदल सम्हूं के 26 वी बैठक के दौरान ही इन निर्नयों की घोशना ली गई है गेहू अधिप्राप्ति के मुख्यमंत्र नितीश कुमार ने की समिक्षवा बीते दिन मुख्यमंत्र नितीश कुमार ने गेहू अधिप्राप्ति को लेकर समिक्षवा बैठक की जिसके तहत इस बैठक में अधिकारियों को पांच बिंदू पर निर्देश ज्यारी के साथ ही गेहूं की खरीद के समय को 15 जून तक विस्तार करने का अईलान किया गया है ताकि अधिक से अधिक किसान अपना उत्पाद बेच सके और जिससे की उनको लाभ मिले इसके साथ ही उन्होंने क्रियाशील पैक्सवार व्यापार मंडल की संख्या को और भी ज्यादा बढ़ाने को कहा है इतना ही नहीं मुख्यमंत्री नितिश्ट कुमार ने अपने आदेश में गोदाम की उपलब्द था कस्टम मिल्ड राइस एवं अधिप्राप्त गेहुं की आपूर्ती की गती को तेज करने बिहार के सभी राष्ण कार धारियों को मई महीने कार राष्ण मुफ्त में उपलब्द करवाने साथ ही गेहुं के विक्रे में किसानों को किसी प्रकार की परिशानी ना हो इस बात क खयाल रखने और गेहुं अधिप्राप्ति के कारे में क्रिश्य विभाग का भी सहयोग लेने की बात कही है गलत तरीके से बने नियोजिस सिक्ष्यों की जा सकती है नौकरी बिहार में गलत तरीके से बने नियोजिस सिक्ष्यों की नौकरी पर खत्रा मन्रानी लगा है हाई बीडियो से पंचायती राज संस्थान और नगर निकाय संस्थान द्वारा 2006 से 2015 की बीच नियोजी सिक्षकों के सभी प्रमान पत्रों की जांच के लिए फोल्डर तलब किया था लेकिन फिर भी लेट लतीफी देखने को मिली जिसके बाद अब ऐसे सिक्षकों को चिन्हित कर लिया गया है जोनोंने अब तक वेबसाइट पर अपनी जानकारी अप्लोड नहीं की है हाला कि आपको बता दे 17 मई आखरी तारीक थी अपनी जानकारी को वेबसाइट पर अप्लोड करने की बिहार के बैंकों में लोन बाटने की गती में हुई कट सूथी नए लोन में 50% की कमी आई है इसका सीधा असर बैंकों के ACP यानि की सालाना लोन बाटने के लक्षे पर भी पड़ेगा इस बार भी पिछले वित्यवरश्ट की तरह 1,54,000 करोर रुपे का लोन बाटने का लक्षे बैंकों को दिया गया है हाला कि इस बार लोकडाउन उतना लंबा नहीं चलेगा इस बार उद्योग और निर्मान सेक्टर को लोकडाउन से बाहर रखा गया है जिसके दहित ASP पर ज्यादा दबाव नहीं पढ़ने की संभावना जुताई गई है PMCH ने पटना हाई कोट में ओक्सिजिन की और विवस्था पर भरी हावी लगातार COVID-19 के मामलों में जब से बढ़ोतरी देखने को मिली है तब से ओक्सिजिन की ववस्था को लेकर सवाल सरकार से पूछी गया है लेकिन बार-बार बिहार में परियाप्त आक्सिजिन की ववस्था होने का दावा किया गया है हाला कि बीटे दिन पटना हाई कोट में PMCH ने इस बात को स्वीकार लिया है कि COVID-19 के बाहौल में आक्सिजिन की ववस्था अस्पतालों में बत्तर देखने को मिली है साथी कोट को बताय गया है कि PMCH अस्पताल में आक्सिजिन प्लांट लगाए जाएगा जिससे जून तक उत्पादन का काम भी शुरू हो जाएगा कोट ने पटना नगर निगम को PPE किट के बिस्पोजल की ववस्था के संबन में भी जौरान चबाब तलब किया जिसके बाद अब 20 मई को सुनवाई की अगली तारीक तै की गई है पटना के नीजी हॉस्पिटल पर F.I.R हुई दर्ज COVID-19 के माहौल में कई ऐसे अस्पताल सामने निकल कर आए हैं जो लोगों के लिए मसीह बने हैं तो वहीं कुछ अस्पताल ऐसे हैं जिरहोंने लोगों की खूब जे बलूटी है इन में से एक नाम पटना के श्याम हॉस्पिटल का आया है इनके खिलाफ F.I.R दर्ज कर दी गई है जारी किये गए F.I.R में कंकरबाग सिथ श्याम अस्पताल में भरती मरीज के तिमारदारों से अस्पताल प्रसाशन ने 6 दिनों में का है कि मामरे की जो आज पूलिस द्वारा की जाएगी आज भिहारी P.I.R में हम बात करेंगे श्वैता सिंग की श्वैता सिंग एक भाती पत्रकार और समाचार प्रस्तता है वो आज तक में विश्वे इसकार कारी कारी संपादक है उन्हाने अपने कर्यिर के शुरुबात पटना विश्विध याले से की थी Times of India पटना और हिंदुस्तान टाइम्स पटना में भी उन्हाने काम किया था जिसके बाद उन्हाने उन्हें सन्थानवे में इलेक्ट्रोनिक मीडिया में काम करना शुड़ी किया उन्हाने न्यूज और सहरा के साथ भी काम किया है इसकी साथ ही साल 2009 के बाद से वो लगातार आज तक में बनी हुई है विहार सरकार अब लेगी ग्रामी इंस्वास्त कारेकरताओं की सेवा कोविड-19 के लगातार बढ़ रहे मामलों के बीच बिहार को मजबूत स्वास्त ववस्ता की बहुत ज़्यादा जरूरत है इसी को ध्यान में रखते वे सरकार ने अब ग्रामी इंस्वास्त कारेकरताओं की मद्द लेने का ऐलान किया है जबावत स्वास्त मंत्री बंगल पांडे ने कहा कि राजुमे राश्ट्रिय मुक्त विश्विद्याले सिक्षा संस्थान के द्वारा उत्तर निलगभग 15,000 ग्रामी स्वास्त कारेकरताओं को पुर्व में ही प्रसिक्षित किया जा चुका है इन स्वास्त कारेकरताओं को सेवा के बदले संपुर्ण कारे को संपन्न किया जाने के बाद प्रती मरीज 200 रुपए भुकतान किया जाएगा इसके साथ ही स्वास्त मंत्री बंगल पांडे ने ये भी का है ग्रामीन शेत्रों में संभावित खुरोना मरीज पहचवान एवं होमा आईसूलेशन में इलाजरत रोगियों के संयोग है तू तूक्ते तूफान का बिहार में दिखा आसर अरब सागर्त में आये तूफान तूक्ते का असर बिहार में भी देखने को मिल रहा है यही कारण है कि बीते दिन अंधिकान जिलों में आंशिक तोर पर बादल चायर है और कई जिलों में तो बूंदा बांदी भी हुई बहुत सम्मिज्यान के इंद्रपटना ने बताया है कि अरब सागर से उठा तौक्ते चक्रवाती तूफान अत्यन्त भीशन रूपधारन कर चुका है चक्रवात के बाहरी भाग के मध्य में बादलों का उतर प्रिदेश और बिहार की तरह बढ़ना शुरू हो गया है इसके साथ ही आजराजु के अधिकान श्रहसों में आंशिक बादल चाहे रहने और तेज हवा चलने और हलके से मध्यम वर्शा के भी प्रवल संभाबना है CBSE 10 वी का रिजर जून में नहीं होगा जारी COVID-19 के बढ़ते मामलों को देखते वे CBSE ने 10 वी की परिक्षा को रद कर दिया था जिसके बाद जून में परिक्षा परिणाम जारी करने का एहलान भी क्या गया था हाला कि अब CBSE की तरफ से परिक्षा परिणाम को जून में नहीं बलकि जुलाई में जारी करने की बात कही गई है मेरी जानकारी के रुसार CBSE ने नोटेस जारी कर दसवी के चात्रों के माख सब्मिट करने के अंतिम तारीख बढ़ा दी है CBSE ने कहा है कि विभिनर राजो में COVID-19 में हमारी लॉक्टाउन स्कूलों के सिक्षों को और अन्य कर्मजारियों की सुरक्षा को देखते वे तारीख आगे बढ़ाने का फैस्ता लिया गया है अब दसवी के चात्रों को परिक्षा परिणाम हासिल करने के लिए और ज्यादा इंतिजार करना होगा अब नीजी अस्पतालों में भी अंटिजन की होगी जाच कोविड-19 के इस लड़ाई को और ज्यादा तेज करने के लिए अब जीत सुनिशुद करने के लिए सरकार की तरफ से नीजी अस्पतालों में भी अंटिजन जाच की शुरुवात की गई है स्वास्तव भाग के निदेशक प्रमुक स्वास्त सेमाई बिहार डॉक्टर एंसी प्रसाद ने इस बावत निरदेश जारी किया है भारे सरकार द्वारा राज़ में कोरोना जाच के लिए अंटिजन टेस्ट की संख्या बढ़ाने के निरदेश के बाद स्वास्तव भाग ने इस देशा में पहल की है अधिक संख्या में जाच के दाइरे को बढ़ाने और अधिक संख्या में लोगों के कोरोना टेस्ट किये जाने को लेकर राजु की प्राइवेट लाबरिटरियां और अस्पतालों को भी अनुमती मिलेगी सभी जानकारी के अनुसार आपको बता दे कि अभी तक एंटिजन की इसमांग को देखते हुए पटना एरपोर्ट पर बीते दिन स्पेशल विमान के तहत आक्सिजन कंसंट्रीटर को पहुचा दिया गया है जिसके तहत पटना एरपोर्ट पर 109 बॉक्स चुकितस के उपकरण के साथ आक्सिजन कंसंट्रीटर भेज़े गया है बिहार सरकार क Covid-19 की कारण दुनिया को अलविदा कहने वाले डॉक्टर रूख की सूची जारीकिया जिसमां सबसे जादा बीहार के चुकितसको की जान गया है जारीकिये की सूची के अनुसार अब तक उल मिलाकर 279 डॉक्टर की Covid-19 की कारण जान चली गया है इनमें से 78 के विहार के थे लोगों की जान बचाते विजाते खुद डॉक्टर अपनी जान गवा रहे हैं। कई लोगों की जान भी जा चुके हैं। फिर से बेगरने लगी थी मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने भी उनके गुजर जाने पर शोक सम्मेदा ब्यक्त करते वे कहा कि प्रपात कुमार का गुजर जाना चुके सा जगत के लिए अपूर्णी अश्रती है। बिहारवासियों को स्पुत्निक वाक्सीन और 2G दवा का करना होगा इंतजार। लंबा करना पड़ेगा क्योंकि वाक्सीन को लेकर ग्लोबल टेंडरिंग को विहार सरकार ने खारच कर दिया है। बिहार प्रशासिक सेवा के साथ धिकारे का हुआ तबादा कर दिया गया है। पुर्व मधरेल के सभी प्रमुख रेल्वे स्टेशन पर उपलब्ध होगी ऑक्सीजन। में ऑक्सीजन की वस्था करने का दिर्देश दिया है बिन स्टेशनों के या आसपास के रेलकर्मियों की तब्यत खराब होने से उनने ततकाल स्टेशन से अंबुलेंस के जरी ऑक्सीजन सपोर्ट मिलेगा। जिससे उनकी जान बच सकेगे। की तरफ से दिये गए सुझाफ को COVID-19 से लड़ाई में बताया हैं। नीरच कुमार ने लालो परिवार के आपदाकाल में गायब रहनी की कही बात। COVID-19 के माखॉल में राजुनीती भी अपने चरम पर हैं। लगातार बयान बाजियों का सलसला जारी है। इस इक्राम में जदियूनेता निरच कुमार ने राज़त को आड़े हाथ हो लिया है। निता प्रतिपक्षृते जस्वियादव की इतनी बेच्वैनी देखने को मिल रही है। वाक्सीन लगवाई है। इस इसके जवाब में राजुत के वरिष नेता श्याम रज़क ने अपना बयान जारी करते वे कहा कि सरकार के पास परियाप्त वाक्सीन ही नहीं है और ना ही टेस्टिंग की सही वेवस्था है। राजीव प्रताप रूडी ने पपू यादव के आरोप को लेकर पीसी कर दी सफाई। जिसके बाद पपू यादव की गुरफतारी को लेकर राजीव प्रताप रूडी ने अपना बयान जारी किया है। अब कह रहे हैं कि गाड़ी का फिटनेस बीमा फेल था, अभी तो शुरुबात हुई, अभी आपका बहुत काला चिठा निकलने वाला है, घबराए नहीं। सभी विधायक अपने अपने छेत्रों में लोगों को अवश्य जीवन रक्षक दवाएं, अक्सिजन सिलेंडर बेड मुहाया करा रहे हैं। मैं खुद इन सारे कालों का परेविक्षन करना चाहता हूँ, साथ ही अपील है कि सरकार यह सुनिश्ट करें कि इससे रोगियों और उनके परिजनों को हिसी प्रकार के असुविधा ना हो। वधाईगं सहित मुझे भी राज्य के किसी अस्पताल और कोविड केर सेंटर आधी के अंदर जाकर मरीज एवमुन के परिजनों से मिलने और राहत पहुचाने, कोविड केर सेंटर खुलवाने और सामदाई के चंचलानी के नुमती प्रदान की जाए। भारत के इतिहास में आज की तारीक कई कार्णों से महतपूर मानी जाती है। कॉलविडा 2008 में आज़ी के दिन का। के टेंडर जारी करेगा जो IPL 2022 या 2023 में टूर्नामिंट में हिस्दालेंगी। बीसी से एके श्रीष रदिकारियों में से एक के हवाले से कहा गया है कि बोर्ड वर्दमार में IPL 2021 को लेकर आधिक चुन्तित है और 19 पर कोई चर्चा नहीं हो रही है। कल हमारे दुवारा पूछी के सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके लिए आपको बहुत बहुत धनेवाद आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है। के नाम है सौरब कुमार, विकास कुमार, गीत भुजपुरी, बिहार, आशीश कुमार, आयूश कुमार, सियद हुसेन, दरोगा कुमार, कुंदन कुमार, कुमार, जुतेंद्र, अमरेश चौधरी, मुहमद, जफर, आलं, राम, श्रंकर, प्रसाद यादव इसके लावा, हमारी टीम को और भी लोग के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय क्या भाव के गारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे हैं, कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे, तो चले बढ़ते हैं, आशके सव